नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर आप सबका आपके अपने YouTube channel DRS maths DRS toppers live पर फिर से स्वागत करता हूं। ज्योग्राफी में आज एक नए कॉन्टिनेंट के बारे में डिस्कस करने चल रहे हैं। एक नए कॉन्टिनेंट को जानेंगे, एक नए महाद्वीप को, South America, दक्षिण अमेरिका। चलिए देखते हैं क्या है ये। सबसे पहले तो आपको बता दें कि ये आपके जो क्षेत्रफल के हिसाब से एरिया वाइज अगर आप देखोगे तो नंबर एक पर आता है एशिया, सबसे ज़्यादा क्षेत्रफल, फिर आता है नंबर दो पर अफ्रीका, फिर उसके बाद आता है नंबर तीन पर नॉर्थ अमेरिका, उत्तरी अमेरिका, नंबर चार पर आता है South America, नंबर पाँच पर आपका आता है अंटार्कटिका, नंबर छः पर आता है यूरोप और नंबर सात पर ये पूरा एरिया आता है ओशिनिया। क्लियर? तो यहाँ से ये बात तो क्लियर हो गई कि South America विश्व में चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप। और अगर यही हम क्षेत्रफल की बात करें तो ये पूरे अर्थ के क्षेत्रफल का लगभग बारह प्रतिशत क्षेत्रफल कहाँ पर है? South America में है। और अगर आप देखो तो ये South America से होती हुई ये इक्वेटर यानी कि भूमध्य रेखा और ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न यानी कि मकर रेखा दोनों यहाँ से गुजरती हैं। आप अगर देख रहे हो तो ये इक्वेटर जो आपको ये दिख रहा है, इक्वेटर के नीचे ये वाला जो एरिया है लगभग दो तिहाई क्षेत्र, लगभग कितना, टू थर्ड एरिया भूमध्य रेखा के नीचे है, इक्वेटर के नीचे। और फिर आगे बढ़ते हैं तो और, और कुछ जानने से पहले पहले कुछ एक शब्द हैं जिनके बारे में आपको पता होना चाहिए। एक वर्ड आप सुनते हो नॉर्थ अमेरिका, उत्तरी अमेरिका। तो नॉर्थ अमेरिका इन तीनों को मिला के बनता है। किसको? Canada, United States of America यानी यूएसए और मैक्सिको। इन तीनों को अगर आप मिला दो तो इन तीनों को मिला करके कहते हैं नॉर्थ अमेरिका। और यहाँ पर ये पनामा आपको दिख रहा है, जो ये सेवन नंबर दिख रहा है पनामा, इसके साउथ में ये जो पूरा एरिया है इसको कहते हैं दक्षिण अमेरिका। आप ये देखो क्या है, नॉर्थ अमेरिका मतलब कनाडा, यूएस और मैक्सिको। South America का मतलब हुआ countries lies in the south of Panama. अब साउथ ऑफ पनामा अगर आपको नहीं दिखा अभी तो आप ये देखो, ये है जो सेवन नंबर आपको दिख रहा है यहाँ पर, ये ये है पनामा। क्लियर? आगे चलते हैं। और एक दो वर्ड यूज होता है, एक वर्ड यूज होता है मिडिल अमेरिका और एक वर्ड यूज होता है सेंट्रल अमेरिका। तो आप देखो मैक्सिको और यहाँ पर इसके बीच की जो ये कंट्रीज हैं इसको कहते हैं सेंट्रल अमेरिका, और अगर मैक्सिको को इंक्लूड कर लें तो इस वाले पोर्शन को कहते हैं मिडिल अमेरिका यानी मध्य अमेरिका। तो ये अगर आप देखो तो ये पूरा एरिया क्या है, मध्य अमेरिका, जिसमें क्या है आपका मैक्सिको और बाकी कंट्रीज हैं। और सेंट्रल अमेरिका में क्या है, सिर्फ ये कंट्रीज, इन कंट्रीज में जो कुछ मुख्य देश हैं वो ये सातों हैं। कौन कौन से? Guatemala, Belize, El Salvador, Honduras, Nicaragua, Costa Rica और सात नंबर पे आता है पनामा। और पनामा से आगे स्टार्ट हो जाता है कि आपका दक्षिण अमेरिका। इधर जो आइलैंड्स हैं इनको कहते हैं कैरेबियन आइलैंड ग्रुप, ठीक है, उसमें ये कुछ कंट्रीज हैं, इसके बारे में आगे डिस्कस करेंगे। अभी यहाँ पे जो नाम दे रखा है बहामास, क्यूबा, हैती, डोमिनिकन गणतंत्र, Antigua, Barbados, Bermuda, Jamaica, Trinidad and Tobago, ठीक है, और आपका क्या है, पोर्टोरिको और Saint Lucia, Virgin Island groups और सेंट विंसेंट, ठीक है। ये कैरेबियन सी में आते हैं, इसलिए इनको क्या कहते हैं, कैरेबियन आइलैंड ग्रुप। तो यहाँ पर आप देखो क्या लिखा है। अब इसके बाद अगर आप आगे बढ़ो, मिडिल अमेरिका का मतलब क्या हो गया, Mexico plus countries between the North America and South America. Central America का मतलब क्या हो गया, countries between North America and South America. आगे देखते हैं, नेक्स्ट वर्ड आता है एंग्लो अमेरिका। तो ये पूरे अमेरिका का वो कंट्रीज जहां पर सिर्फ इंग्लिश एज ए लैंग्वेज बोली जाती है, English as a language use होती है, उसको कहते हैं एंग्लो अमेरिकन। तो ये हो गया कनाडा और यूएसए, ये दो कंट्रीज ऐसी हैं जहां पर सिर्फ इंग्लिश एज ए लैंग्वेज है, तो इन दोनों को कहते हैं Anglo America. Rest of that is known as Latin America. बाकी सबको क्या कहते हैं, Latin America. Latin America actually क्या होता है कि वो कंट्री जहां पर लैटिन लैंग्वेज यूज होती है। लैटिन में चार लैंग्वेजेस हैं जिसमें आपका आता है स्पेनिश, कौन कौन सी लैंग्वेज है, स्पेनिश हो गया, पोर्तुगीज़ हो गया, क्या हो गया, स्पेनिश, पोर्तुगीज़, ये आपका हो गया G U E S E, Portuguese हो गया। और फिर इसके बाद अगली लैंग्वेज आती है आपकी फ्रेंच, कौन सी, फ्रेंच, और उसके बाद आती है इटालियन, ठीक। तो ये जहाँ पर ये चारों लैंग्वेजेस बोली जाती हैं उसको कहते हैं लैटिन अमेरिका। तो यही सारी चीज़ें हो गई। Anglo America means American countries using English as a language, Canada and US only. फिर उसके बाद में आपका आता है क्या, लैटिन अमेरिका। तो लैटिन अमेरिका का मतलब क्या हो गया कि American countries using Latin language, Spanish, Portuguese, French and Italian. Clear? आगे बढ़ते हैं। अब देखो द, दक्षिण अमेरिका में नौ ऐसे देश हैं जहां पर स्पेनिश राष्ट्रभाषा है। ब्राज़ील की राष्ट्रभाषा पुर्तगाली यानी पोर्तुगीज़ है। गुयाना में अंग्रेजी और सूरीनाम में डच भाषा सरकारी काम में यूज़ की जाती है। ठीक है, ये आपको जानने के लिए था। आगे बढ़ते हैं। अब ये आपको दिखता है, तो ये आप देख रहे हो, ये त्रिभुजाकार आकार में जो आइलैंड आपको, जो ये कॉन्टिनेंट आपको दिख रहा है, ये कॉन्टिनेंट आपका कौन सा है, South America. इसका आकार कैसा है, त्रिभुजाकार। दक्षिण अमेरिका का इतिहास लगभग ग्यारह हजार वर्ष पूर्व, कब? लगभग ग्यारह हजार वर्ष पूर्व नॉर्थ अमेरिका से, उत्तरी अमेरिका से लोग यहाँ पर इस महाद्वीप पर आकर के बस गए। दक्षिण अमेरिका की जो जड़ें थी वो एशिया महाद्वीप में थी। उनमें से कुछ लोगों ने एंडीज, यहाँ पर ये आप इसके वेस्टर्न इधर पश्चिमी क्षेत्र में देखेंगे तो एंडीज पर्वतमाला है, एंडीज माउंटेन रेंज है, ठीक है। तो उनमें से कुछ लोगों ने एंडीज में मिली जुली सभ्यता का विकास किया। उन सभ्यताओं में जो सबसे अंतिम और वे बेहद कुशल सभ्यता थी वह सभ्यता थी इंका सभ्यता। कौन सी? इंका सिविलाइजेशन, इंका सभ्यता थी। यह सभ्यता 1500 ईस्वी के प्रारंभ में स्पेन आक्रमणकारियों के द्वारा नष्ट कर दी गई।
सोलहवीं शताब्दी में यूरोप के, कब? सोलहवीं शताब्दी में यूरोप से ज़्यादातर स्पेन और पुर्तगाल के निवासी इस महाद्वीप पर सोने चांदी की तलाश में आए और वो यहीं आकर के बस गए। और धीरे-धीरे स्पेन और पुर्तगाल के लोगों ने इस पूरे महाद्वीप पर क्या कर लिया, अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया। स्वतंत्रता प्राप्ति के लिए, अपने आप को आज़ाद कराने के लिए 1820 ईस्वी में, कब? 1820 ईस्वी में यहाँ बसे लोगों ने स्पेन और पुर्तगाल के विरुद्ध युद्ध किया। और 19वीं शताब्दी में, कब? 19वीं शताब्दी में क्या हुआ कि एक नवीन क्रांति आई, जिसके परिणाम स्वरूप इसके देश एक के बाद एक स्वतंत्र होते गए और आज दक्षिण अमेरिका स्वतंत्र देशों का एक महाद्वीप है। तो दक्षिण अमेरिका इस तरीके से इसका इतिहास रहा। अगर हम बात कर रहे हैं दक्षिण अमेरिका की, तो आपको सीधी सी बात ये पता है कि क्षेत्रफल के मामले में ये किस नंबर पर है, फोर्थ नंबर पर है। चौथा सबसे बड़ा महाद्वीप है दक्षिण अमेरिका। आकार इसका कैसा है, त्रिभुजाकार। वहीं अगर हम इसके उत्तर से दक्षिण की अगर ये दूरी की बात करें, उत्तर से दक्षिण अगर इसकी लंबाई की बात करें तो ये लगभग 7640 किलोमीटर है। और अगर पश्चिम से पूरब की बात करें तो यही दूरी लगभग 4800 किलोमीटर होती है। तो चलो सबसे पहले ये आता है ब्राज़ील, इसकी कैपिटल है ब्राज़ीलिया। थोड़ा जूम कर लेते हैं मैप को, फिर आपको देखने में ज़्यादा आसानी होगी। ठीक है, तो ये आपका हो गया। यहाँ से स्टार्ट करते हैं। एक एक चीज़ आपको दिखनी चाहिए एकदम, जब भी आपसे बोला जाए तो आपको ये चीज़ मैप पे दिखनी चाहिए, ये मैप आपको याद आना चाहिए। तो ब्राज़ील, ब्राज़ील की कैपिटल ये रही, जो स्टार सबसे बना होता है वो होती है कैपिटल। तो ब्राज़ील की कैपिटल हो गई ब्राज़ीलिया। क्लियर। अब ब्राज़ील के ठीक नीचे जब आप आते हो तो यहाँ पर आपको दिखती है अगली कंट्री उरुग्वे। उरुग्वे की कैपिटल है मोंटेवीडियो। मोंटेवीडियो आपको कहाँ पे दिख रही है, आप ये देखो, ये रहा मोंटेवीडियो। क्लियर। इसके बाद इसके ठीक नीचे जो आपको ये कंट्री दिख रही है, ये लंबी सी, ये कंट्री है अर्जेंटीना और इसकी कैपिटल है ब्यूनस आयर्स। ब्यूनस आयर्स है कहाँ पर, थोड़ा और जूम करते हैं। ये रहा ब्यूनस आयर्स, ये रहा बिल्कुल यहाँ पर रियो डी ला प्लाटा पर, यहाँ पर ये आप देख रहे हो, यहाँ पर है ब्यूनस आयर्स। क्लियर। आगे देख लो। अब इसी चीज़ को अगर आपको दिखाएं तो क्या हो गया, ये रे, ये टाइपिंग मिस्टेक है। ब्राज़ील, ब्राज़ील की कैपिटल ब्राज़ीलिया, उरुग्वे की कैपिटल मोंटेवीडियो, अर्जेंटीना की कैपिटल ब्यूनस आयर्स। राइट, आगे बढ़ो। अब इसके बाद इसके बाद आगे बढ़ते हैं और आगे की कंट्रीज़ को देखते हैं। अब आप ये हो गया ब्राज़ील, उरुग्वे एंड अर्जेंटीना। अब ये जो लंबा सा, ये पतली सी मिर्ची जैसी, जो लाल मिर्ची जैसी दिख रहा है आपको, ये लाल मिर्ची जैसी जो कंट्री है इसको कहते हैं चिली। क्या कहते हैं? चिली। इसका क्या है? चिली। ये कंट्री हो गई और इसकी कैपिटल हो गई सैंटियागो। कौन सी कैपिटल है? सैंटियागो। क्लियर। अब चिली के ठीक ऊपर जब आप आते हो तो यहाँ पर आपको ये एक कंट्री दिखाई पड़ रही है पेरू। पेरू की कैपिटल है लीमा।
और फिर लीमा से जब आप ऊपर बढ़ रहे हो, ये रहा, तो लीमा से ठीक ऊपर आपको ये दिख रहा है क्या, इक्वाडोर। और इक्वाडोर की कैपिटल आपको दिख रही है यहाँ पर क्वीटो। क्वीटो कहाँ पर है? इक्वेटर पर, भूमध्य रेखा पर। विश्व की इकलौती ऐसी राजधानी जो भूमध्य रेखा पर आती है वो कौन सी है? क्वीटो। क्वीटो किसकी कैपिटल है? इक्वाडोर की। यहाँ से आगे बढ़ते हैं तो एक है, यहाँ पर आपको दिखती है कंट्री कोलंबिया। कोलंबिया की कैपिटल ये रही बोगोटा। और बोगोटा से कोलंबिया, कोलंबिया की कैपिटल बोगोटा। इसके जस्ट बगल में आपको दिख रहा है ये वेनेजुएला। वेनेजुएला की कैपिटल ये आपकी हो गई कराकस। क्लियर है? देखो, चिली की कैपिटल सैंटियागो, पेरू की कैपिटल लीमा, इक्वाडोर की कैपिटल क्वीटो, कोलंबिया की कैपिटल बोगोटा और वेनेजुएला की कैपिटल कौन सी है? कराकस। ठीक है, तो इक्वाडोर इसी से याद रहेगा, इक्वाडोर इक्वेटर। तो इक्वाडोर की कैपिटल कहाँ पर पड़ती है? इक्वेटर पर। कौन सी कैपिटल है? क्वीटो। ठीक है, चलो आगे चलते हैं। अब उसके बाद जब आगे बढ़ते हैं, वेनेजुएला से आगे बढ़ते हैं, तो अब इसके बाद आपको ये कंट्रीज दिख रही है कौन सी? गुयाना। गुयाना की कैपिटल जॉर्ज टाउन, इसके जस्ट बगल में सूरीनाम, सूरीनाम की कैपिटल है पारामारिबो। ये है फ्रेंच गुयाना, इसकी कैपिटल ये रही कायने। ठीक है, तो ये फ्रेंच गुयाना जो है ये फ्रांस के अंतर्गत है, फ्रांस के नियंत्रण में है। लगभग 1817 ईस्वी से ले इस पर, इस फ्रेंच गुयाना पर किसका अधिकार है? फ्रांस का। ये इतना इंपॉर्टेंट क्यों है? यहाँ पर एरियन प्रक्षेपण केंद्र स्थापित है। फ्रेंच गुयाना पर कौन सा केंद्र स्थापित है? एरियन प्रक्षेपण केंद्र। एरियन प्रक्षेपण केंद्र किसका है? यूरोप का। प्रक्षेपण वाहन की एक श्रृंखला है, उसका नाम एरियन है। तो एरियन प्रक्षेपण केंद्र यहाँ पर है। और ये इसलिए इम्पोर्टेंट है कि जो ये इक्वेटोरियल सैटेलाइट्स जो लॉन्च की जाती हैं, अब यहाँ से देखो इक्वेटर बिल्कुल पास में है, ये रहा भूमध्य रेखा, तो उसके लिए ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट रखता है। तो ये अभी भी फ्रेंच गुयाना किसके अंडर में है? फ्रांस के अंडर में है। गुयाना के जॉर्ज टाउन, सूरीनाम की पारामारिबो, फ्रेंच गुयाना की कायने। ठीक है, चलो आगे देख लेते हैं। तो ये रही गुयाना की कैपिटल जॉर्ज टाउन, सूरीनाम की कैपिटल पारामारिबो, फ्रेंच गुयाना की कैपिटल कायने, और ये फ्रेंच गुयाना किसके अंडर में है? फ्रांस के। ठीक है, आगे चलते हैं। यहाँ पर आपको दो लैंड लॉक्ड कंट्रीज दिख रही होंगी। लैंड लॉक्ड का मतलब स्थलरुद्ध, ऐसी कंट्रीज जो चारों तरफ से लैंड से घिरी हों। इसमें एक नंबर पर आती है पराग्वे। पराग्वे की कैपिटल है आसुनसियान, और यहीं पर बगल में आता है बोलीविया। बोलीविया की दो कैपिटल्स हैं, एक है इसकी लापाज, लापाज इसकी पॉलिटिकल कैपिटल है, मतलब पार्लियामेंट यहाँ पर होगा, और दूसरी कैपिटल है सुक्रे, ये इसकी एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल का मतलब कि यहाँ पर सेक्रेटरिएट यहाँ पर होगा।
जहाँ पर भी दो कैपिटल हो तो दो कैपिटल्स का मतलब कि जो पॉलिटिकल कैपिटल होगी वहाँ पर पार्लियामेंट होगा, जो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल होती है वहाँ पर सेक्रेटरिएट होता है। तो लापाज इसकी पॉलिटिकल कैपिटल है और सुक्रे इसका क्या है, क्या है, एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। ठीक है, देख लो इसे। तो ये रहा आपका पराग्वे की कैपिटल आसुनसियान और ये बोलिविया की कैपिटल लापाज जो कि पॉलिटिकल है, सुक्रे की कैपिटल सुक्रे जो इसकी है वो एडमिनिस्ट्रेटिव कैपिटल है। यहाँ पर पार्लियामेंट होगा और यहाँ पर सेक्रेटरिएट होगा। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर इसके दो और आइलैंड कंट्रीज़ हैं। आइलैंड कंट्रीज़ की बात करें तो यहाँ पर आपको दिख रहा है त्रिनिदाद एंड टोबैगो, इसकी कैपिटल है पोर्ट ऑफ स्पेन, और यहाँ पर नीचे आपको दिखेगा फॉकलैंड, ये इसकी कैपिटल है स्टैनली या पोर्ट स्टैनली, ये यहाँ पर यूके का कब्जा है। आप देख लो इसको, ये रहा त्रिनिदाद एंड टोबैगो, ये रहा इसकी कैपिटल पोर्ट ऑफ स्पेन। और यहाँ पर अगर हम नीचे चलते हैं तो यहाँ पर ये आपको दिखेगा क्या, इसका ये फॉकलैंड आइलैंड जो कि यूके की टेरिटरी है, इसकी कैपिटल स्टैनली या इसी के पहले पोर्ट लगा लो, स्टैनली या पोर्ट स्टैनली। क्लियर यहाँ तक? आगे चलते हैं। तो ये हो गया फॉकलैंड आइलैंड, स्टैनली या पोर्ट स्टैनली इसकी कैपिटल हो गई। त्रिनिदाद एंड टोबैगो इस, इसकी कैपिटल हो गई पोर्ट ऑफ स्पेन। क्लियर है? चलो आगे देखते हैं। करें इक्वेटर, भूमध्य रेखा या विषुवत रेखा की, तो ये दक्षिण अमेरिका में इक्वाडोर, कोलंबिया और ब्राज़ील से होकर के गुजरती है। किन तीन देशों से? इक्वाडोर, कोलंबिया और ब्राज़ील। ये रहा, यहाँ से होकर गुजरती है। और अगर हम बात करते हैं किसकी, मकर रेखा की, मकर रेखा मतलब ट्रॉपिक ऑफ कैप्रिकॉर्न की, तो ये चार देशों से होकर गुजरती है। पहला है चिली, दूसरी कंट्री है कौन सी, अर्जेंटीना, तीसरी कंट्री है पराग्वे और चौथी कंट्री क्या है, ब्राज़ील। ये हमने बात करी है वेस्ट टू ईस्ट, पश्चिम से पूरब की ओर। ठीक है। The largest country of South America is Brazil. तो ब्राज़ील अपनी बाउंड्री हर कंट्रीज़ के साथ में शेयर करता है, केवल दो देशों के साथ शेयर नहीं करता। वो दोनों कंट्रीज़ कौन-कौन सी हैं, तो एक है इक्वाडोर और दूसरा है चिली। इन दो को छोड़ दीजिए तो बाकी सबके साथ में ब्राज़ील अपनी बाउंड्री शेयर करता है। यहीं पर अगर हम बात करते हैं, ऊपर से अगर आप देखोगे तो Colombia, Venezuela, Guyana, Suriname and French Guiana, ठीक है, ये अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं किससे, कैरेबियन सी से। और अगर हम बात करें कोलंबिया, इक्वाडोर, पेरू और इधर चिली, ये अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं किससे, पैसिफिक ओशन से। क्लियर। और इधर अगर हम, हम देखें तो कौन है, ब्राज़ील, उरुग्वे और अर्जेंटीना, ये अपनी बाउंड्री शेयर करते हैं कहाँ से, अटलांटिक ओशन में। ठीक है। और अगर आप ये देख रहे हो तो ये साउथ अमेरिकन कंट्रीज जो है, ये टोटल, ये है इसकी कोस्टल लाइन। कोस्टल लाइन की जो इसकी लेंथ है ये है 25,450 किलोमीटर्स। ठीक है, कोस्टल लाइन कितनी है यहाँ की, 25,450।
और इंडिया की कितनी है ये आपको बताना है कि इंडिया की कोस्टल लेंथ कितनी है। तो ये अगर आपको याद हो तो ये लगभग 7516.6 किलोमीटर्स था, या फिर आप इसी को शॉर्ट में लिखते थे 7517 किलोमीटर। तो आप देख लो इंडिया का लगभग तीन गुना इसका कोस्टल लेंथ है। चलो आगे, और एक चीज़ यहाँ पर आप देख लो, यहीं पर एक चीज़ और आपको बता दें कि दो और आइलैंड्स हैं। एक है गालपैगोस आइलैंड, ये इक्वाडोर का है, और अगर आप थोड़ा सा नीचे आते हो तो यहाँ पर एक आइलैंड आपको दिखेगा, कौन सा? जुआन फर्नांडीज आइलैंड। ये किसका है? ये चिली का आइलैंड है। ठीक है, तो ये कुछ बेसिक बातें हमने आपके साथ डिस्कस करी किसकी, South America की। अगर वीडियो आपको पसंद आया तो आप प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और अपने कमेंट्स, अपने सजेशन, अपने क्वेश्चंस कमेंट में दीजिएगा। वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इसे तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे हर आने वाले वीडियो की अपडेट आपको सबसे पहले मिले। ठीक है, और आप प्लेलिस्ट में जा कर के सारे वीडियोज़, आप ओशिनिया कंप्लीट हो गया है, मैथ्स के सारे लेक्चर्स कंप्लीटेड हैं, आप उनको जा कर के देखिए और उसको प्रिपेयर करिए। इस वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक आप देखते रहिए videos by DRS maths and DRS toppers live.